हलो अब्लोगों माई नेम सुरज और वालकम टू दौ निव वीडियो गाइस आज मैं प्ले कर रहा हूं कार सेलर सिमुलेटर डीलर सिप इस गेम में होता यह है कि हमें पुरानी गाड़ियों को खरीद के उनको रिपेर करा के तकड़े दामू में बेचना होता है ओ ओ ओ ओ मै आज का गोल है सिर्फ 100 लाइक तो तुम लोग कंपलीट कर देना एंड लेस को अल्राइट तो अब भी मैं जस्ट वन आवर पहले इसको प्ले कर रहा था तो मैंने सब कुछ भाई प्रॉपर सीख लिया है धंका ताकि मुझसे कोई गरबड़ी ना हो बस वहां से ओफिस क्राइब वाई लुए निकल नहीं रहा था कोई इसमें अभी चलना है कार मार्केट और कार मार्केट में देखते हैं कौन सी कार मिलती है अगर मिल गई नहीं मस्त तगड़ी कार तो मजा ही आज जाए नहीं नहीं कार मार्केट भाई क्लोज है मुझे अब भी जाना ओगा झाय नेवर्वूढमे हो सकता है वहाँ पे मिले कार लिकलते हैं बस अंक कोई कोई अंक की गार मिल जाये और मैं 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 न मैंना ऐमीर हो जाओ इस देम कि में ठीक आपे बाउसारी गाड यहां हों यहां लेकिन कौन सी कार उठा हूं मैं यह दूनों से मैं चलो यहां पे देख लेते हैं हाँ हाँ चलो मैं इसको ले सकता हूँ काम हो जाएगा हम लोगों का इत्ते में क्या सामने चलके देख लेते हैं हम लोग भाई कुछ हो जाए उतना मकाम कहा हो पाएगा मेरे पास सिर्फ 6,000 है और ये आंटी आंटी जी हाँ यहाँ पे काम बन जाएगा हम लोगों का चलो अभी मैं इसको खरीद रहा हूँ और इस गाड़ी के डैमेज पार्ट तो दिख नहीं रहे है और बारगेन करने का भी आप्सन नहीं है चलो कोई नहीं लेके जलते हैं हम लोग अभी मेरे पास बच्चे हैं 468 डॉलर जो मैं इस गाड़ी पर खर्श करने वाला हूँ तो ओ भाई अब भी देखो भाई कार पूरा 50% से ज़्यादा डैमेज है इसको मुझे इसके ज़्यादा पैसे मिल जाए वरना यह कार लेना बहुत ही गड़बर वाली बात हो गई मतलब मैं इससे ज़्यादा पैसे में नहीं बेश पाऊंगा हाँ रिपेर की बात रही तो मैं रिपेर भी नहीं करा पाऊंगा इसको क्योंकि मेरे पास सिर्फ 400 डॉलर है तो उतने से तो यह गाड़ी रिपेर होगी नहीं कुछ भी हो जाए लेकिन मैंने गलती करदी इसको ले करके अभी लेकर चलते अपने सो रूम के पास पहले इसको सेल पे लगाते हैं बीना रिपेर कराए अगर मुझे इस गाड़ी के ना 15,000 डॉलर मिल गए न तो भाई समझ लो की पैसा वसूल हो जाएगा मेरा मैंने 6,187 डॉलर की लिए ती 187 डॉलर और अगर इसकी डबल चले जाए तो भाई समझ लो की पहुत ही अच्छी बात है कि मैं प्रॉफिट में हूँ अगर हो गई तो ठीक है इतने में अगर नहीं होगा तो कोई बात नहीं हम लोग बीना रिपेर कराए थोड़े लॉस में जाएंगे लेकिन हाँ इसको सेल कर देंगे ओके प्रॉपर हो चुका है अभी देखते हैं य पढू फैही क्या बोलता है कि भाई तीकहशी हो भाई देहो पहले तो मेरे से नहीं हो पाए गई है मेरे से नहीं पाए है सब्सक् भाना नहीं होगा तो कोई बात नहीं पहले तो हम लोग प्रोपर धंग का काम कर लेते इसको बंद करते चलौ अब यहां भाई साप 300 कोई नहीं मैं इसको फिरन करता हूं कौन सा कलर चूस करूं मैं बस बस कोई धंग की कलर चूस हो जाए औधी है यह साय ठीक है चलो हो गया दन भाई इसी पर दन करते हैं और अब भी चलते हैं भी मेरे पास बचे 168 डॉलर मतलब 168 कोई नहीं पैसे बहुत कम है मेरे पास ट्रेवल करने का भी खर्चा नहीं है तो इसको बैच के मुझे अच्छी खासी प्रॉफिट कमानी होगी वरना मैं मैं ट्रेवल करने के भी पै प्रॉफिट कितना होता है अगर प्रॉफिट धंका हुआ तो समझ लो कि हम लोग भाई मजे में रहेंगे वरना हमें यह अपना बिजनेस भाई बंद करना पड़ जाएगा चलो यह रहा अपना छोटा सा सोरूम और इस सोरूम के बगल में लगाते हैं ठुक जा भाई पहला इसको बंद करते हैं चलो यह बंद हुआ अभी चलके मैं पहले इसको सेल पर लगाता हूं पहले यह भी तो देखना जरू है कितने पैसे मिलते हैं अभी तक मैंने एक भी गारी सेल नहीं करी और एक खरीदी तो भाई वह कहीं पर अटका के छोड़ी थी वह BMW की साथ क कोई कार थी देखो यहां पर देखा है लिस्ट में आया लेकिन हो यहां पर अभी लेवल नहीं है और एक यूसेवन को भाई भाई यह पुरानी मॉडल तो है लेकिन पैसे अच्छे खासे दे सकती है यह इसको करते हैं फिप्ती थाउजेंड फिप्टें थाउजेंड अब भी मुझे सेल तो ओन ही चुका है अभी मुझे कस्टमर का वेट करना होगा चल के बाहर थोड़ा वेट करते हैं साहथ कोई कस्टमर आ जाए और इसके अच्छे खासे तगड़े पैसे दे दे मुझे वह चलो थोड़ा वेट करते हैं बस बस कोई अच्छा कस्टमर आ जाए और मुझे अच्छे पैसे चाहिए अगर मिल गया तो कोई बात थी पहले चल के ओ कस्टमर तो आते रहेंगे पहले चल के हम लोग थोड़ा डेकोरेशन का कोई चीज देख लेते हैं कि कैसे क्या चीज है देकोरेशन भी देखना जरूरी है ना ये अपक्रेट में क्या है अच्छा ये स्लोट है कोई बात नहीं अभी पैसे है नहीं तो मैं अपने सोरूम का एरिया बढ़ा नहीं सकता और ये कैंटेनर है और इसका भी डिजाइनिंग है लेकिन कोई नहीं वे रात हो गया वे रा दो जा ठीक है वरना कोई चोरु चक्का आ के भाई गड़ी ही ले के नहीं कर जाए ठीक है अभी तू पड़ी रहे हैं यहीं पर मैं चलता हूं अपने घर को घर कहां वो भी ऐसा घर उसे घर भी नहीं बोल सकते मतलब बताओ एक एक कंटेनर को कौन ही घर बोलना चाहेगा यह है मेरा घर सामने देख रहे हो यह कंटेनर यह कंटेनर घर है और इसमें सोना है चलो भाई सो जाते हैं और आज का रिजल्ट यह है कि हम लोग माइनस तूथाउजन फिप्टी एंडरेट ट्वेंटी डॉलर की लॉस हुई है मतलब अभी कोई स्कार सेल नहीं करी मैंने तू नहीं BMW की जो कार थी जो जहां अटकी थी यह कर हमारे मेरे घर के बगल में मैं वाज़ा ही राइट कर रहा था और आके भाई इस जाली में ठुकी और यहीं पर अटकी पड़ी है चलके देख लेते हैं निकलता है कि नहीं पस यह निकल जाए भाई तू निकल जाई हो अब यहार निकल गई भाई पता नहीं कौन सा गिलेच हुआ था वहां से आगे बड़ी नहीं रहा था लेकिन अभी यह निकल गई तो ले के चलते हैं सो रूम पे भाई इसको भी सेल कर दूंगा मैं मतलब डबल प्रॉफिट पर आ जाऊंगा मैं मेरा जितना का लॉज हुआ है गैस्टेशन सामने यहां पर है यहां पर चलके हम लोग फ्यूल डला ले क्या लेकिन पैसे भी तो नहीं है अरे नहीं नो नो भाई देख लो भाई देख लो मतलब डैमेज इता का था नहीं उससे जादा हो गया और इसके ब्रेक भी नहीं धेंके लग रहे हैं कोई नहीं से लेके निकलता हूँ अरे नहीं ठुक गया फिर से डैमेज हुआ 2-3 परजिन का कि बस बस यह अटक गया यह अटक गया मैंने बोला था ना कि यह मतलब कहीं पर भी अटक जा रहा है देखो अब भी यह अटक गया फिर से कोई बात थी कोई बात थी इसको पहले छोड़ देता हूँ अगर किसी दिन निकलेगी तो फिर से निकाल के उसको सेल करूँगा पहले चलते हैं सोरूम के पास अपने सोरूम के पास और वहां से वो कार सेल करते हैं मैंने जो रखी है उसको अटाना बहुत जरूरी है तब जाके मैं दूसरी कार को खरीद के लाके बेश पाऊंगा तो अभी चलते हैं पहले अपने सो रूम को अपेन करते हैं और यहाँ पर कूड़ा का बाड़ा लोगों ने फेक रखी है तो उसको भी क्लियर करना पड़ेगा भाई मतलब सोजो तुम लोग सब जगह छोड़ के सो रूम के पास ही कूड़ा का बाड़ा रखना होता है इन लोगों को यह उठी चाओ यह चलो पहले तो ओ एक कस्टमर भी आगा है सुबह सुबह भाई आज का दिन भाई बहुत ही ज़्यादा सुबह ओके है पहले अंकल जी को एंडल करते हैं कुड़ा करकर बाद में फेकेंगे अंकल जी कितने दे रहे हो भाई के दे जी काम हो जाएगा नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा जी जायो 6 अलब उतना लॉश्य में नहीं जा सकता बही यह दू-जार डॉलर की पृपित होगी एक दू-जार काहा हो गए यह एक 1612 Dae तू की प्रॉपित होगी तुक्ष नहीं होगा मेरा पहले इसको रख देते हैं इसमें चलो जी ओफिस तो क्लीन होई चुकि बस वेट करना है कस्टमर का और कस्टमर का बाएंगे कब कैसे काउन आएगा कुछ पता नहीं अभी भाई कोई तो आजा भाई इतना लेट क्यों उइन कुछ जब आपदा है ऒओ ओके ऐक अंकल हैं आंटे चलो अंकल जी हैं अंकल छी बस मुझे कुछ पैसे बढ़िया पैसे मिल जाए किते मिल हैं ja क्या मैं सेलकर तूं कि बताओ जल्दी बताओ जल्दी मताओ मैं सेलगर तूप की नहीं मुझे इसके ज्यादा पैसे नहीं मिलने वाले चलो कोई बात है थोड़ा यह सही लेकिन कम profit हुआ लेकिन हाँ हुआ हुआ थोड़ा profit अभी मुझे अपना यह area भी बढ़ा करना है भाई क्या कुछ नहीं करना अभी मुझे पहले अपने घर का area मतलब बाहर का slot थोड़ा बढ इद्धी है, सामने बस स्टेंड, मतलब बस स्टेंड तो है लेकिन बस कभी दिखती नहीं है, चलो, इस बारे कौन सी कार लूँगा मैं, मैं कुछ कन्फूजन में हूँ, यहाँ पर चल की देख लेते हैं, यह कौन सी कार है, कुछ ज्यादा महेंगी लग रही है क्या आईए, अरे पाफ रे, इतने पैसे नहीं है मेरे पास, इतने पैसे नहीं है, सामने चल की देख लेते हैं, कोई सस्ती कार मिल जाए, इधर तो सभी सेम टाइप की कार हैं, सामने यहाँ पर चलते हैं, यह कौन सी कार है, यह बीम डबलू है, बीम डबलू है, साथ सस्ते में मिल है तो अच्छी बात होगी वह इतने में मेरा काम हो जाएगा बहुत सः बहुत सः इतने में में मेरा काम हो जाएगा इस कार को उठा लेते हैं अभी बारगेन करने का अभी option नहीं open होगा पतानिक किस तीन होगा अभी मेरे पास बचे सिर्फ 55 डॉलर तो इसको मैं क्या करता हूँ पहले भेज देता हूँ रिपेयर सेंटर पे रिपेयर सेंटर नहीं हम लोग ट्रक से भेजते हैं इसको चला के तो बिल्कुल भी नहीं लेके जाऊंगा क्योंकि अभी खर्चे बहुत हैं चलके बस 10 से 20 डॉलर दे के हम लोग नि पेयर करा नहीं सकता पैसे हैं नहीं अभी 35 डॉलर बचे हैं सिर्फ तो इसको लेके पहले सो रूम पे लगा के कोई मस्ट प्राइस सेट करता हूँ क्योंकि अपनी BMW है यार समझ रहे हो तुम लोग रेयर का रहा है और डैमेज भी कम है दर्टी जादा है कुछ लेके कुछ कोई बात है यार फ्यूल तो आदा था चलो पहले सो रूम पे लगाता हूँ प्राइस सेट करता हूँ नहीं चलो चल के इसकी प्राइस सेट करता हूँ और देखते हैं कितना पैसा मिलता है मुझे सेवन थाउजन चलो इसको मैं 15 तो करूंगा 12 कर देते हैं कोई बात ही 12 कर देते हैं क्योंकि 50 मैंने पिछले बार लगा था 15,000 तो सेल हुआ नहीं तो 12 कर देते हैं साथ कोई रेडियो जाए देने के लिए अभी कस्टमर का वेट करते हैं कुछ देर तक देखते हैं कौन सा कश्टमर आके क्वई अमीर कश्टमर आए ओके चलोंगवी आ गए कोई अमीर कश्टमर है तो समझलो कि मैं सेल करके भाई अच्छी परविट ले लूँगा कितने देर हुए इंकल अंकल है या आए आउंटी कितने देर हुआ हूँ कितना दे रहा हूं भाई पागल है क्या मैं इसी से सेल कर देता हूं शो annat कितना कम हो दे रहा था कोईर गी 11,000 काम हो जाये hell maharr देते हैं इतने में बहुत है चलो भाई बहुत है इतते तो अब भी आज का कुछ जाता है प्रॉपिट मार लिया है बैने तो अभी आज के लिए इतना ही अभी रात भी हो चुकी है विप साम के पांच बच चुके है तो अभी रात होने में कुछ जादा ही टाइम नहीं है बस ओफिस क्लोज करके हम लोग निकल जाते हैं अपने घर को एंड हाँ वीडियो काजी लगी तुम लोग कॉमेंट करना एंड चैनल पर नहों तो सब्सक्राइब कर देना और आद दोस्तों में सेयर कर दो भाई बैठ के देखो तुम लोग पता है तुम लोगों को वीडियो मेरी इंटेस्टिंग नहीं लगने लगेगी देखो यार दे झाल